जय हिंद एवरीवन, मैं कार्तिकेय शुक्ला आप सभी का एक बार फिर से आप सभी के इस खूबसूरत से चैनल पर स्वागत करता हूँ। उम्मीद है आप सभी ने ड्रिल का वीडियो देखा होगा और आज हम जो कवर करने वाले हैं वो वेपन ट्रेनिंग का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं। I hope आपको ये बहुत ही हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। आओ आओ झुककर सलाम करें जिसके हिस्से में ये मुकाम आता है। कितने खुशनसीब हैं वो लोग जिनके, जिनका खून वतन के काम आता है। इसी लाइंस के साथ आज का ये वीडियो शुरू करते हैं और आज जो हमारा टॉपिक है वो वेपन ट्रेनिंग। मैं आपको ये आश्वासन देता हूँ कि इस वीडियो लेक्चर को देखने के बाद आप पिछले बीते कई वर्षों के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, साथ ही साथ यूट्यूब पे पड़े हुए जितने भी वीडियोस हैं और साथ ही साथ ऑनलाइन कहीं भी जो सोर्सेज अवेलेबल हैं वो आप पढ़ेंगे या फिर आप थोड़ा सा एनालाइज करेंगे तो आप पाएंगे कि आप मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस लगा पाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं टॉप 50 क्वेश्चंस। हालांकि इसमें 6-7 क्वेश्चंस ज़्यादा ही रहेंगे, कम नहीं है। 50 क्वेश्चन से थोड़े क्वेश्चन ज़्यादा हैं क्योंकि एक वास्ट टॉपिक है। और सबसे पहले हम थ्योरेटिकल पार्ट को कवर करेंगे, भले वो आपके एमसीक्यू में आए या ना आए, लेकिन एक बेसिक कॉन्सेप्ट जानने के लिए आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो जो आज हमारा टॉपिक है, पहला सवाल उसी से, व्हाट इज़ वेपन ट्रेनिंग। आइए जानते हैं वेपन ट्रेनिंग क्या होता है। क्वेश्चन नंबर 1 क्या है इसका आंसर, आइए देखते हैं। Weapon training is imparted to cadets in following stages in progressive manner. उससे पहले ये जान ले कि वेपन ट्रेनिंग क्या होता है। Weapon training is one of the most interesting and adventurous training in NCC. With the help of this training, a cadet becomes a master in shooting as a part, as a sport, and also learns handling, handling of weapons for self-protection. This rifle, uh, the rifle which is generally used in weapon training is rifle 0.22. Weapon training is important to cadets in following stages in progressive manner. अब इसका मतलब समझते हैं थोड़ा सा, ये तो हो गया अंग्रेजी, अब समझते हैं ज़रा इसका मतलब। वेपन ट्रेनिंग एक क्या होता है, बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही एडवेंचरस ट्रेनिंग होती है एनसीसी के अंदर, जो कि एनसीसी कैडेट्स को दी जाती है। इससे वो क्या होता है कि शूटिंग में वो मास्टर होते हैं, साथ ही साथ उनको और वेरियस टाइप्स ऑफ स्पोर्ट्स खेलने के लिए भी क्या होते हैं, थोड़ा सा उनके अंदर एक स्पिरिट आती है। जो जनरली हमारे यहाँ वेपन ट्रेनिंग में जो राइफल यूज़ करते हैं एनसीसी के अंदर, वो 0.22 एम एम की राइफल यूज़ की जाती है और ये सिखाया जाता है learns handling of weapon for self protection, कि कैसे आप अपने आत्मरक्षण के लिए वेपन्स का जो आप कैसे उसको है ना वेपन्स यूज़ करते हैं, कैसे हैंडल करते हैं, कैसे आपको संभालना है, क्या तरीके से कैसे पकड़ना है, कैसे आपको टारगेट कर लेना है, ये सारी चीज़ें उसमें सिखाई जाती हैं। आप जानते हैं कि किस प्रकार से आपको 3 स्टेजेस में वेपन ट्रेनिंग सिखाई जाती है। पहला स्टेज होता है जहां पर आपको थ्योरेटिकल क्लासेस दी जाती हैं, ठीक है, ये लिखा हुआ आप पढ़ सकते हैं सारी चीज़ें। थ्योरेटिकल क्लासेस दी जाती हैं, आपको बताया जाता है कि ये, अ, इस वेपन्स के कौन-कौन से पार्ट्स हैं, ये, ये पार्ट्स हैं, इसका क्या यूज़ होता है, इस पार्ट्स को है ना कब यूज़ किया जाता है, साथ ही साथ कैसे आपको गन चलाने हैं, उसके जो लॉज हैं, डेफिनेशंस हैं, वो सारी चीज़ें आपको थ्योरेटिकल क्लासेस में बताई जाती हैं। सेकेंड स्टेज में क्या करते हैं कि आपको और भी चीज़ें अंडरस्टैंडिंग आपके अंदर लाई जाती है किसको लेकर। तो सेकेंड स्टेज में आपको और भी चीज़ें सिखाई जाएंगी कि कैसे आपको एम करना है, ठीक है, कैसे आपको फायर करना है। ये सारी चीज़ें आपको एक पहले से ही करके थोड़ी बहुत आपको दिखाई जाएंगी। और थर्ड स्टेज में, थर्ड स्टेज में आपको लाइव फायरिंग करके दिखाई जाएगी। फायरिंग रेंज पे आपको फायरिंग आपको करना है और आपको देखना भी है और करना भी है। इससे क्या होता है कि आपकी जो प्रिसाइजेशन है वो बढ़ती है, एक्यूरेसी बढ़ती है, साथ में कोऑर्डिनेशन बढ़ता है और बॉडी मूवमेंट आपका एक सही होता है, ठीक है, पेशेंस आपके अंदर आता है, कॉन्फिडेंस आ जाता है, which helps in holistic development of cadet. ये सारी चीज़ें क्या करती है, एक कैडेट्स के अंदर होलिस्टिक डेवलपमेंट ला देती है, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। ये थोड़ा सा थ्योरेटिकल, अ, पोर्शन है, आपको इसको पढ़ना ही पड़ेगा, कवर करना ही पड़ेगा। नाउ क्वेश्चन नंबर टू की ओर बढ़ते हैं। What are the three basic essentials of good shooting, यानी कि एक अच्छी शूटिंग के लिए तीन बेसिक जरूरी चीज़ें वो क्या हैं जो होनी ही होनी चाहिए। आइए देखते हैं वो क्या है। Comfortable position and hold so firmly steadily, एक कंफर्टेबल पोजीशन होनी चाहिए। मान लीजिए आप लेइंग पोजीशन में हैं और आपके है ना हाथ में लग रहा है ज़मीन, तो आप जब कंफर्टेबल फील नहीं करेंगे तो आपका जो एम है, जो आपने लिया है, वो टारगेट गड़बड़ हो जाएगा। Second, hold so firm steadily, यानी कि अपनी जो गन को है उसको सही तरीके से पकड़िए। अगर आप थोड़ा ढीला पकड़ेंगे, जब आप ट्रिगर दबाएंगे और जब गोली निकलेगी आपके है ना शोल्डर पे, बैक पे एक झटका लगेगा, उससे आपका जो एम आपने लिया है वो गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए सही से टाइट पकड़िए गन को। फायरर मस्ट एम करेक्टली। दूसरा क्या है कि अपने जो फायरर है, जो फायरिंग कर रहा है, उसका एम एकदम करेक्ट होना चाहिए, ठीक है। पता लगा एम थोड़ा ऊपर ले लिया तो गोली कहीं और लग गई, ठीक है। Trigger press in such a way that aim is not disturb. ऐसे वे में ट्रिगर को दबाना चाहिए, ऐसे तरीके से ट्रिगर को दबाना चाहिए जिससे कि आपका जो टारगेट है, जो आपका एम है, वो आपके टे-, आपके एम से, आपके टारगेट से ना भटके, एकदम सही जगह लगे जहां आपने एम लिया है। उसके लिए आपको सही तरीके से एम, अ, आपको सही तरीके से ट्रिगर को दबाना रहता है, ठीक है। I hope आप ये समझ गए होंगे और ये आपको समझ में आएगा। तो इसको तीनों क्या है, ये तीनों बहुत ही बेसिक एसेंशियल्स हैं किसके लिए, गुड शूटिंग के लिए। नाउ क्वेश्चन नंबर थ्री बढ़ते हैं। What are the three characteristics of a good laying position. एक अच्छी लेइंग पोजीशन के लिए आपके क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए? तो दो मेन इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वो क्या हैं आइए देखते हैं। लेइंग पोजीशन में जब आप अपने पैरों को, अ, पीछे की ओर करते हैं तो जो आपके पैर हैं वो वाइड होने चाहिए, थोड़े से एक दूसरे, थोड़ी सी दूरी पे होने चाहिए। और जो आपकी बॉडी है, body slanting to the left from the line of the target line of the target, यानी कि आपकी जो बॉडी है वो हल्का सा क्या होनी चाहिए, टारगेट के लेफ्ट साइड में झुकी होनी चाहिए। इस, इससे क्या होगा सर, इससे ये होगा सर कि आपका जो टारगेट आपने लिया है वो एकदम सही पोजीशन में लगेगी, क्योंकि आप अगर एकदम सीधे आप एम कर रहे हैं तो उससे क्या होता है कि आपका जो डेवी, थोड़ा सा पाथ है वो आपका डेविएट हो जाता है और गोली आपकी इधर उधर लग जाती है, फिर कहते हैं सर आपको नंबर नहीं मिला। ऐसे नहीं होता, आपको थोड़ा सा लेफ्ट साइड में झुकना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको स्लेंटिंग करना पड़ेगा, तभी आपका क्या होगा, एम करेक्ट लगेगा। ये नियम है, ध्यान दीजिएगा। दूसरा क्या है, formation of the two triangles. दो ट्रायंगल्स का फॉर्मेशन होता है। पहले मैंने आपको बता दिया आपके पैर आपको चौड़े रखने हैं। दूसरा क्या करना है, आपको दो ट्रायंगल्स का ध्यान रखना है। एक होता है हॉरिजॉन्टल ट्रायंगल और दूसरा होता है वर्टिकल ट्रायंगल। हॉरिजॉन्टल ट्रायंगल क्या है सर? हॉरिजॉन्टल ट्रायंगल ऐसा ट्रायंगल है सर, अब ट्रायंगल है तो तीन पॉइंट्स होंगे, वो कौन कौन से? पहला आपका चेस्ट जो कि आपके ग्राउंड पे होगा, पहला पॉइंट। दूसरा आपका लेफ्ट एल्बो और तीसरा आपका राइट एल्बो। ये तीनों पोजीशन आपकी ऐसी होनी चाहिए जिससे आपका क्या हो, एक ट्रायंगल का क्रिएशन हो। समझ गए आप? और वर्टिकल ट्रायंगल में क्या होता है, ये as view from the front of firer, यानी कि सामने से इसको देखा जा, देखा जा सकता है। Two of its sides are form by the forearms, यानी कि इसकी जो दो साइड्स है ट्रायंगल की वो फोर आर्म्स से, यानी कि आपकी भुजाओं से बनाई जाती है। और जो इसका बेस है वो आपके क्या होते हैं, ग्राउंड बिटवीन द एल्बोस, यानी कि ग्राउंड से ब-, बनाया जाता है इसका जो थर्ड लाइन है। ठीक है, तो आई होप आपको ये क्लियर होगा। In addition a quick such, quick check the shoulder should be level. ये लेवल है, यहाँ पर थोड़ा सा मिसटाइप हो गया है तो ये लेवल है। आपके शोल्डर्स जो हैं क्या होने चाहिए, एकदम लेवल पे होने चाहिए। ये होते हैं आपके कुछ अच्छे गुड, अ, कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं लेइंग पोजीशन की, अच्छी, अच्छी लेइंग पोजीशन की, सॉरी गुड लेइंग पोजीशन की ये कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। नाउ क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। डिफाइन लॉज ऑफ एमिंग, यानी कि एमिंग के क्या सिद्धांत हैं जरा ये बताइए। तो कितने हैं, चार हैं। तो ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि भैया एमिंग के कितने सिद्धांत हैं, कितने, चार हैं। अब हैं कौन कौन से वो भी देख लेते हैं। आइए, पहला है फोकस द टारगेट, अपने टारगेट को देखिए, so that the clear picture is found on the retina of the eye and get the true centre of the target, then with the eye focus to the foresight, यानी कि आपको अपना जो टारगेट पे है वो फोक-, अपना, अपना फोकस है वो टारगेट पे रखना है, और उससे क्या होगा, एक क्लियर पिक्चर बनेगी आपके आई के रेटिना पर। ठीक है, और साथ ही साथ आपको एक ट्रू सेंटर लेना है, एक सही, सही से सेंटर लेना है, किसका, अपने टारगेट का। Then with the eye focus to the foresight, अपनी आप, अपने आप आँख जो है आपकी उसको क्या करेंगे, फोर साइड पे फोकस करेंगे, ठीक है। तीन चीज़ें होती हैं, बताऊंगा आपको बाद में। यू कट होता है, फोर साइड होता है, सेंटर होता है, बैक साइड होती है, सारी चीज़ें होती है जिसको आपको मिला करके आपको फायरिंग करनी रहती है। ये जब चीज़ आप तीनों मिलाते हैं तभी आप एक अच्छी, अ, शूटिंग कर पाएंगे। दूसरा क्या नियम है? दूसरा है sir hold the rifle properly. ये भी हम पहले भी पता, अभी आप पढ़ चुके हैं कि आपको अपनी गन को क्या करना है, ढंग से पकड़ना है, टाइट से पकड़ना है और ढंग से पकड़ना है जनाब, ठीक है। तीसरा क्या है, अच्छा ये बताइए, शूटिंग करते समय आप कौन सी आंख बंद करते हैं? ये आपके लिए क्वेश्चन है। तो आप बताइए, बाईं आंख बंद करते हैं सर, कौन सी बाईं आंख? Close the left eye and focus the foresight, और फोर साइट पे फोकस करते हैं, ये तीसरा लू है। चौथा क्या है, see the foresight through the black sight U, the foresight should be seen right the centre of the U, the tip of the foresight must be align in the centre and in level with the shoulders of the U. इसका ये मतलब है इस पूरी कहानी का कि आपको क्या करना है, आपको ती-, तीनों जो आपके स-, चीज़ें हैं, एक होता है यू कट और एक होता है फोर साइड और एक होता है आपका जो बैक साइड या फिर जिसे आप एक तरीके से आप सेंटर भी कह सकते हैं, ठीक है। तो वो क्या होता है, इन तीनों को आपको अलाइन करके आपको लास्ट में क्या करता है, शूट कर देना रहता है। अगर आपने शूट कर दिया, आपका निशाना सही जगह पे लग गया, टारगेट पे लग गया, खटाक से गोली लग गई, नंबर आपको खटाक से मिल गया, आगे बढ़ते हैं खटाक से। चलिए, what is the sequence of action while firing a shot? Question number 5 है आपके सामने, क्या है कि what is the sequence of action, क्या सीक्वेंस रहेगा एक्शंस का जब आप फायरिंग कर रहे हैं। ये आपको कुछ ऊपर नीचे करके दिए गए हैं, इन्हें आपको र-, मतलब एक सीक्वेंस में करना है। क्या आप श-, पह-, फायरिंग लगा, फायरिंग करने के लिए क्या आप पहले एम करेंगे, फायरिंग करेंगे, फॉलो थ्रू करेंगे, ब्रीदिंग करेंगे, इसको सीक्वेंस में करना है। तो बताइए क्या करना रहेगा पहले, आइए देखते हैं। इसका जो करेक्ट है ए डी बी सी, यानी कि देखिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, एम लेना पड़ेगा। अरे भैया जब एम लोगे, जब टारगेट लोगे तभी ना आप कुछ शूट करोगे, कि कहीं भी शूट कर दोगे नहीं, पहले एम लोगे, ठीक है, उसके बाद फिर आप सांस लोगे। अब यहाँ पे कुछ लोग बोलेंगे सर सांस तो लेते रहते हैं, तो पहले एम करेंगे फिर सांस लेंगे, क्या क्या उसके पहले सांस छोड़ देंगे? नहीं, पहले एम करिए, कंफर्टेबल पोजीशन पे आए, सांस तो आपकी चलती रहेगी, लेकिन उसके बाद एक बढ़िया से सांस लीजिए, उसके बाद उसको होल्ड रखिए, उसके बाद उसको होल्ड रखिए, उसके बाद फिर फायरिंग करिए होल्ड करते हुए। क्योंकि अगर आपने मान लीजिए आपने एम किया, उसके बाद आपने ब्रीदिंग किया और फिर उसी समय ब्रीदिंग करते करते आपने अगर फायरिंग कर दी तो आपका जो एम है ना वो गड़बड़ हो जाएगा। क्योंकि हमको सिखाया जाता है यहाँ पर, क्योंकि जब हम फायरिंग करते हैं तो वो बोलते हैं कि आपको अपनी सांसों को क्या करना है भैया, होल्ड करके रखिए थोड़ी देर के लिए, थोड़े से सेकंड्स के लिए, ठीक है। उससे क्या होगा, अगर आप सांस लेंगे तो आप एक झटका आपका शरीर है ना थोड़ा सा महसूस, जर्क महसूस करेगा, जिससे क्या होता है कि आपका जो एम है उसमें क्या होता है, डेविएशन आ जाता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना, तो आपको सबसे पहले एम करना है। दूसरा आपको अपनी ब्रीदिंग एक बढ़िया से लंबी सांस लीजिए, उसको है ना होल्ड करिए, उसके बाद फिर फायरिंग करिए और उसके बाद फिर फॉलो थ्रू। फॉलो थ्रू क्या होता है कि आपको है ना सारी चीज़ें डिटेल वगैरह चेक करना, ठीक है। ये सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है, देखिए, पहले एम करना, फिर ब्रीदिंग करना, ठीक है, और उसके बाद फायरिंग करना, करेक्ट एम लेकर के ही फायरिंग करेंगे, ठीक है। और, अ, लास्ट में होता है follow through, the hold and aim must be maintain, यानी कि जो आपको होल्ड एंड एम है, उन्होंने थोड़ा सा गोली चलाने के बाद भी आपको थोड़ा सा है ना पोस्चर बना के रखना पड़ेगा वही वाला, ठीक है। होता नहीं है कि बैट्समैन जब शॉट मार दे तो थोड़ी देर वो बना के रखता है, है? ठीक है भाई, उसी तरह से कुछ यहाँ पर भी आपको करना है। Until the bullet has left the barrel, जब तक क्या हो कि बुलेट जो है बैरल को छोड़कर ना चली जाए तब तक आपको वो चीज़ें, आपको वो पोजीशन बना के रखनी है। Better stiff fire should allow through until bullet है, until the bullet has reach the target, ठीक। Better still fire should allow through until the bullet has reach the target, यानी अच्छी अगर फायरिंग आपने की होगी तो क्या होगा कि भैया बिल्कुल जब तक आपकी जो है ना बुलेट वहाँ पे टारगेट में न लग जाए तब तक आप क्या करें, वही एक सही चीज़ होती है कि आप है ना, अ, एक पोजीशन को होल्ड करके रखें, ठीक है, मेंटेन करके रखें। नाउ क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हैं। What is the normal procedure on the firing points. देख लीजिए नॉर्मल प्रोसीजर क्या होता है फायरिंग पॉइंट्स में। ये कुछ प्रोसीजर्स हैं, इतनी बड़ी यहाँ पे प्रोसीजर है, मैं आपको बताता हूँ सिंपल तरीके से क्या है ये। तो देखते हैं कि प्रोसीजर क्या है एक नॉर्मल फायरिंग में, ठीक है। नॉर्मल प्रोसीजर क्या है एक फायरिंग में, तो देखते हैं सबसे पहले। तो देखिए ये क्या है, the party to fire is brought within about hundred yard, यानी कि जो पार्टी फायर करने वाली है वो हंड्रेड यार्ड पीछे होनी चाहिए फायरिंग पॉइंट से। The practice to be fired are explain, जो भी हमको प्रैक्टिस मतलब जो भी हमको जिस तरह से भी हमको है ना फायरिंग करना है वो चीज़ें हमको एक बार प्रैक्टिस करके या फिर है ना एक बार एक्सप्लेन करनी चाहिए, ठीक है। Firers are detail to targets, और जो फायरर्स हैं वो टारगेट की, टारगेट को लेकर के है ना डिटेल उन्हें करना पड़ता है, ठीक है। The coaches, ammunition party and look out man take up their position, जो जो कोच हैं जो आपके पास खड़े रहते हैं आपको गाइड करते हैं, एमुनेशन पार्टी जो आपको गोलियां देती हैं, and look out man take up their positions, और आप जो आप अपने पोजीशंस की तरफ देख रहे हैं ये सभी अपने अपने पोजीशंस पे आप लोग चले जाएंगे, यानी कि कोच अपनी जगह पे होगा, जो गोली आपको दे रहा है अपनी जगह पे होगा, और आप फायरिंग जो आप जो फायरर है वो आप अपनी जगह पे होंगे। The first two details only from only form up behind their targets, यानी कि जो पहली दो डिटेल्स रहेंगी वो टारगेट के पीछे रहेंगी, ठीक है। ऑन द ऑर्डर ऑफ आगे बढ़, डिटेल एडवांस जिसे बोलते हैं, the first detail will take position on the firing point, यानी कि लगातार जैसे मान लीजिए कि तीन डिटेल खड़ी है, तीन डिटेल यानी कि लाइन बना करके तीन, तीन लाइंस बनी हुई हैं और एक के बाद एक लाइन जो है सारी जाती है और फायरिंग करते हैं। तो उसमें क्या होता है, जब आगे बढ़ की वो कमांड आती है, डिटेल एडवांस की जब कमांड आती है, तो क्या होता है कि पहली line first detail will make the position of, will take the position on the firing point, यानी कि जो पहली वाली डिटेल, पहली वाली लाइन है वो फायरिंग पॉइंट के पास जाकर पोजीशन अपनी ले लेंगे।
On the lowering of the red flag at the butt, यानी कि बट पर मैंने आपको बताया भी था कि एक लाल कलर का कपड़ा लगा रहता है, उसको लोवरिंग यानी नीचे जब कर देते हैं, the officer supervising the firing point may order his red flag to be taken down, यानी ऑफिसर आपको कहते हैं कि जो लाल वाला कपड़ा है उसको है ना, जो झंडा है उसको नीचे करिए, and give the order of detail advance, और वो ऑर्डर ऑफ डिटेल एडवांस आपको दे देते हैं। The coaches check up their positions, and आपकी जो कोचेज़ हैं वो आपकी पोजीशंस को देखेंगे और उस करेक्ट करेंगे अगर वो उसमें कुछ सही करने की आपको ज़रूरत है तो। अगर आपने गलत पोजीशन रखी है तो आपको वो सही कर देंगे, ठीक है। और फिर आपको लिम्बर अप की कमांड देंगे। लिम्बर अप में आपको मैंने बताया कि तीनों जो फॉर साइड, बैक साइड और जो सेंटर होता है, यू कट होता है, उसको है ना आपको मिलाना रहता है, तीनों को एक लाइन में मिलाना रहता है। The firers must align rifles as they have been taught, और उनको जो फायरर्स हैं उनको क्या करना रहता है कि राइफल्स को जो है अलाइन करना रहता है, एक लाइन में रखना रहता है, ठीक है, जैसा कि उनको बताया गया है, ठीक है। The officers will then give the order to load any carry on, load, load and carry on, यानी कि आपको ऑफिसर जो हो कहेंगे कि आप अपने एमुनेशन को लोड करिए, गोलियों को है ना लोड करिए, एंड कैरी ऑन एंड शुरू करिए। The firing will start only after getting orders from the officer in charge firing. Officer in charge के, इंचार्ज फायरिंग जो मतलब फायरिंग करवाते हैं उनके ऑर्डर पे ही आप क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे अपनी फायरिंग को। ऑन कंप्लीशन ऑफ फायर, यानी कि आपकी जैसे ही फायरिंग कंप्लीट हो जाती है, the firers must raise their right hand up, यानी कि आपको अपना राइट हैंड उठाना है, and keeping the elbow on the ground, elbow आपको ग्राउंड पे रखना है। Officer in charge will give the word of command, खाली कर, जैसे ही आपको खाली कर की कमांड आएगी आपको अपने जो है, जो आपकी जो एमुनेशन है वो आपको दिखाना पड़ता है कि खाली है कि नहीं, ठीक है। On this the firers will take their rifles on to their shoulders. इस, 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 इस पोजीशन पे, सॉरी, इस वर्ड ऑफ कमांड पे आपको क्या करना है कि अपनी राइफल्स को अपने शोल्डर्स पे लेना है and move the bolt twice, press the trigger and stand up, यानी कि आपको जो बोल्ट है जो लगा रहता है नीचे, जिसमें से आप है ना गोलियाँ जिसकी मदद से है ना भरते हैं, उसको आपको दो बार है ना मूव करना रहता है, ट्रिगर को एक बार दबा के दिखाना पड़ता है एंड खड़े हो जाना। ये सब इसलिए होता है ताकि है ना चेक कर पाएँ कि कहीं बंदूक में गोली अभी रह तो नहीं गई है, है ना, इसलिए। The officer in charge will give the command detail report, आपको फिर रिपोर्ट देनी पड़ती है। On this the firer would report, number एक राइफल ठीक, दो ठीक, तीन ठीक, नंबर चार राइफल ठीक, यानी कि लाइन बाय लाइन मैंने अभी आपको बताया कि एक लाइन होती है तो उसमें क्या होता है, नंबर एक वाला जो होता है वो बताएगा, जैसे ही बोलेंगे डिटेल रिपोर्ट तो नंबर एक वाला बोलेगा नंबर एक राइफल ठीक, दूसरा बोलेगा दो ठीक, तीन ठीक, ऐसे करके चलते जाएंगे, नंबर चार राइफल ठीक, जहाँ तक भी हो, ठीक है। The report will be form left to right, यानी कि जो रिपोर्ट है वो लेफ्ट टू राइट होगी, यानी पहले लेफ्ट वाला बंदा बोलेगा फिर राइट वाला बंदा बोलेगा। Normally four targets are used on miniature range. Normally क्या होता है, चार टारगेट्स ही यूज़ किए जाते हैं।
ठीक है, छोटे छोटे रेंजों में, ठीक है। यानी इसीलिए बोला गया ना यहाँ पे, इसीलिए चार राइफल तक दिखाया गया क्योंकि चार ही लगभग टारगेट रखे जाते हैं, तो चार फायरर्स होते हैं, इसीलिए यहाँ पे नंबर एक राइफल ठीक, दो ठीक, तीन ठीक, चार ठीक ही तक किया गया है। बाकी वो डिपेंड करता है कि आ, कितने वहाँ पर है ना जो ऑफिसर हैं वो कितने टारगेट्स लगवा रहे हैं। नाउ नेक्स्ट है एम वाला, the first and last firer will say number एक राइफल ठीक and the rest will say दो ठीक, तीन ठीक एंड सो ऑन। अभी आपको बताया कि पहला कहेगा नंबर एक राइफल ठीक, लेकिन दूसरा ये नहीं बोलेगा नंबर दो राइफल ठीक, वो ये नहीं बोलेगा, वो ये बोलेगा दो ठीक, तीसरा बोलेगा तीन ठीक, और जो लास्ट वाला रहेगा या चौथा वाला मान लीजिए रहेगा वो बोलेगा नंबर चार राइफल ठीक, ठीक है। यानी लास्ट और फर्स्ट और लास्ट वाले ही बोलेंगे नंबर एक या फिर नंबर चार, ठीक है, राइफल ठीक। The details are change by word of command, जो डिटेल्स हैं वो वर्ड ऑफ कमांड के अनुसार चेंज हो सकती है। The new detail which has been waiting come up while another detail form up behind, यानी कि जो नई डिटेल है जो वेट कर रही थी वो है ना आगे आ जाएंगी और दूसरी जो है डिटेल बन जाएगी पीछे, ठीक है। Before the firers leaves the range they will have a further weapon inspection. उनको फिर जैसे ही जो फायरर होते हैं फायरिंग कर लेते हैं और उनको है ना जब वो रेंज को लीव कर रहे होते हैं, छोड़ रहे होते हैं, तो उनको है ना एक वेपन इंस्पेक्शन भी करवाना पड़ता है कि आपके वेपन सही है कि नहीं। Each firer will be ask whether she has any live ammunition, ठीक है, उससे पूछा जाता है कि कहीं है ना उनके गन में कोई गोली तो नहीं है, ठीक है। It will be ensure that they have no live ammunition, और ये इंश्योर किया जाता है कि हाँ उनकी राइफल में कोई भी गोली नहीं है। तो ये एक लंबा प्रोसीजर था, इसको मैंने आपको डिटेल में इसलिए बताया क्योंकि ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। अगर आप प्रैक्टिकल भी करते हैं, फायरिंग भी आपसे करवाई जाती है, या फिर है ना गन के बारे में भी थोड़ा बहुत कुछ पूछा जाता है, फायरिंग से भी कुछ प्रैक्टिकल में पूछा जाता है, और या फिर है ना इसमें एमसीक्यू में आपसे कुछ पूछा जाता है कि इसमें से कौन सा प्रोसीजर का पार्ट है, नहीं है। इसमें दो तीन वर्ड ऑफ कमांड भी है, तो वो भी मैंने आपको बता दिया। तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट सेक्शन था, थोड़ा लंबा सेक्शन था, तो इसको कवर करना डिटेल में जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। I hope आपको ये समझ में आएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, M P I stands for. M P I का क्या फुल फॉर्म होता है, तो आइए देखते हैं। Mean point of inspect, machine power integrity, mean point of impact. तो मीन पॉइंट ऑफ इम्पैक्ट इसका सही आंसर है। और ये मेन पॉइंट ऑफ इम्पैक्ट होता क्या है? The central point of area covered by the group of rounds fired with consistent aim and held at the same aiming mark is called MPI. यानी कि एमपीआई एक तरीके से ये समझिए कि टारगेट पे है ना एक ही जगह पे जहाँ बहुत सारे आपने गोलियां मारी हो, है ना, एक झुंड में मारी हो, एक है ना बहुत सारे आ, मतलब ग्रुप में मारी हो, तो वो जितना एरिया छोटा रहता है ना एमपीआई आपका उतना ज़्यादा ही अच्छा होता है। तो मेन पॉइंट ऑफ इम्पैक्ट वही होता है जहाँ पे है ना ग्रुप में, ठीक है, ग्रुप में ग्रुप ऑफ राउंड्स फायर किए जाते हैं, ठीक है, तो वो होता है एमपीआई। वहाँ पे लगातार आपने एक ही जगह गोली मारी है, कंसिस्टेंटली एम किया है, उसको बोलते हैं एमपीआई, ठीक है। ना क्वेश्चन नंबर एट।
देखिए क्वेश्चन नंबर एट क्या है, व्हाट इज ग्रुपिंग कैपेसिटी। तो ग्रुपिंग कैपेसिटी देख लेते हैं। The diameter of circle containing all five shots fired by a man to the best of his ability is known as his grouping capacity. यानी कि जो डायमीटर होता है सर्कल का, पाँच गोलियाँ अमूमन आपको दी जाती है फायरिंग करने के लिए, ठीक है। तो जब आप पाँचों गोलियाँ फायर करते हैं तो एक, एक है ना जो सर्कल बनता है आपका, तो उस सर्कल के जो डायमीटर होता है वही आपको बताएगा कि आपकी ग्रुपिंग कैपेसिटी कितनी बढ़िया है। डायमीटर जितना कम होगा उतना ज़्यादा आपकी अच्छी ग्रुपिंग कैपेसिटी होगी। डायमीटर आपका जितना ज़्यादा होगा, एक गोली यहाँ ऊपर लगी है टारगेट में, कहीं नीचे लगी है, कहीं एकदम कोने में लगी है, तो एक सर्कल जो है ना बड़ा सा बन जाएगा और है ना आपका डायमीटर ज़्यादा हो जाएगा, जिससे आपकी ग्रुपिंग कैपेसिटी कम हो जाएगी। तो ग्रुपिंग कैपेसिटी क्या है एक तरीके से, वही एक तरीके से कि जितना छोटा आपका सर्कल रहेगा, जितना छोटी, अ, डा-, छोटा आपका डायमीटर रहेगा, ठीक है, पाँचों गोलियों का, तो उतनी अच्छी आपकी ग्रुपिंग कैपेसिटी होगी। तो आई होप आपको ग्रुपिंग कैपेसिटी क्या होगी समझ में आया होगा। नाउ क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। अब यहाँ से एक चीज़ देख लीजिए, ये चीज़ देख लीजिए आप थोड़ा सा, ये चार्ट देख लीजिए। इस चार्ट को आप देख लेंगे तो राइफल पॉइंट टू टू, अ, जो नंबर है कौन सी, मार्क फोर और डीलक्स बी ए राइफल जो है, इन दोनों की आपको है ना ये क्वालिटीज़ हैं, आपको याद रखनी है, इनसे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो एक बार मैं आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, बाकी आप क्वेश्चंस करेंगे तो मैं आप ये आपको लगभग याद हो जाएगा, ठीक है। एक से दो बार अगर आप देखते हैं तो याद हो जाएगा आपको। आइए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन वन है, what is the length of point two two M K four. M K का मतलब होता है मार्क, ठीक है। तो point two two mark four का क्या लेंथ होता है, फोर्टी फाइव इंच, ठीक है, पचास इंच, पचपन इंच और ये तीस इंच, तो इसका जो होता है पैंतालीस इंच होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए दिया भी गया है पैंतालीस इंच। अब देखिए एक चीज़ मैं आपको बता दूँ थोड़ा सा यहाँ पे क्वालिटी कि जो मार्क फोर होती है वो थोड़ी सी है ना हैवी गन होती है, ठीक है। क्या होती है, हैवी गन होती है, थोड़ी सी है ना अच्छी होती है। डिलक्स थोड़ी सी उससे कम, अ, मतलब हल्की होती है, थोड़ा सी एक तरह से समझ लीजिए कि मेन गन जो आपकी है मार्क फोर और डीलक्स में, point two two mark four और डीलक्स में मेन जो गन होती है वो होती है मार्क फोर। तो देखिए इसकी लेंथ भी ज़्यादा है, इसका वेट भी देखिए eight L B S ten half O Z है, और देखिए वहीं डीलक्स का है ना six L B S two half, uh, two O Z है, ठीक है। इसमें है ना दस राउंड होते हैं, उसमें पाँच राउंड होते हैं, और कुछ क्वालिटी सेम है, जैसे कि इसमें सत्ताईस सौ पर मीट, अ, पर सेकेंड में है ना मजल वेलोसिटी होती है, उसकी भी है ना उतनी होती है। ग्रुप्स इन द बैरल वो इसमें छः, उसमें भी छः है ना। तो कुछ ही चीज़ें आपको ध्यान देने वाली हैं, याद करने वाली हैं। रेंज दोनों की सेम होती है, ठीक है, पच्चीस यार्ड पच्चीस यार्ड। मैक्सिमम रेंज सत्रह सौ yard at thirty three angle, सत्रह सौ yard at thirty three angle. Calibre उतना ही होता भैया, एमुनेशन उतना ही होगा। और ये जो रेट ऑफ फायर है, ये देखिए नॉर्मल, यानी कि नॉर्मल जब आप फायरिंग करते हैं तो उसका क्या रेट होता है, इसमें पाँच राउंड, उसमें भी पाँच राउंड। रैपिड इसमें दस से पंद्रह, उसमें दस से पंद्रह। भैया दस से पंद्रह क्यों? क्योंकि इसमें, इसमें जो मैक्सिमम कैपेसिटी है वो पंद्रह की ही है, ठीक है, पंद्रह की ही है। तो ये हो गया आपका एक तरीके से आप यहाँ से आइडिया लगा सकते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, अब आपके लिए करना थोड़ा आसान हो जाएगा। लेंथ क्या है इसका, 45 इंच मार्क फोर का। अब वहीं पे डीलक्स का लेंथ पूछा है तो डीलक्स का मैंने बताया आपको 43 इंच हो गया, ठीक है, उसका 45, इसका 43, थोड़ा सा कम।
अब आपसे पूछा है what is the weight of point two two mark four, है ना। तो वेट क्या है, तो देखिए ten L B S eight half O Z है कि ten L B S eight O Z है, eight L B S ten half O Z है, या फिर eight L B S ten half O Z है। तो देखिए यहाँ पे दो ये सेम हो गया है ऑप्शन, लेकिन इसका जो आंसर क्या है, ten L B S, eight L B S ten half O Z, ठीक है। टेन एल बी एस से नहीं स्टार्ट होगा, ये एट एल बी एस से स्टार्ट होगा, तो eight L B S ten half O Z इसका सही आंसर है, ठीक है। और इसका वेट मतलब कि लगभग ये समझ लीजिए कि eight L B S ten half O Z है। और अगर नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, what is the weight of point two two deluxe A B A का क्या है, ठीक है। पॉइंट टू टू ही राइफल है लेकिन डीलक्स है, ठीक है। तो इसमें मैंने आपको बताया थोड़ा ये ऐसे कमज़ोर एक तरीके से मेन राइफल नहीं है ये पॉइंट टू टू की, तो इसमें थोड़ा कम होगा। तो इसका आंसर क्या है, six L B S two O Z, यानी उसमें से दो थोड़ा कम हो गया, ए वो एट एल बी एस था, ये सिक्स एल बी एस है और इसमें टू ओ जेड है, वो टेन हाफ ओ जेड थी, ये टू ओ जेड है, ठीक है। अगर आप ऑप्शन वहाँ पे जब आपको दिए रहेंगे चार तो आपको ये हिट कर जाएगा, ठीक है। वहाँ एट एल बी एस था, यहाँ सिक्स एल बी एस है, वहाँ टेन हाफ ओ जेड था, यहाँ टू हाफ ओ जेड है। ना क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, what is the weight of seven point six two M M S L R. ये भी एक तरीके की गन है और इसका वेट क्या है ये समझना है। Seven point six two M M, यानी ये जो एम एम है ये मिलीमीटर है, ठीक है। S L R self loading rifle है, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है, सेल्फ लोडिंग राइफल। तो देखिए इसका कितना होता है, टू पॉइंट फाइव के जी होता है, फोर के जी होता है, फाइव पॉइंट वन के जी होता है, या फिर थ्री पॉइंट फाइव के जी होता है। तो इसका जो वेट होता है वो फाइव पॉइंट वन के जी होता है, याद करना पड़ेगा, फाइव पॉइंट वन के जी। अब देखिए इसको याद कैसे करेंगे, सेवन पॉइंट सिक्स टू, इसमें देखिए सेवन और सिक्स है, थ्री कंसेक्यूटिव नंबर अगर यहाँ पे देखें तो जो यानी कि तीन लगातार संख्या, तो सात और छः है, तो इसके पहले क्या आता है पाँच, तो पाँच लगभग इसका पाँच कितना है, फाइव पॉइंट वन इसका जो है वेट है, ठीक है, seven point six two M M S L R का। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the weight of five point five six M M INSAS. INSAS, INSAS जो होती है वो five point five six M M की होती है, तो इसका क्या वेट है, इसका ज़रा वेट देखिए, two point five K G, three point six K G, two point six K G, three point five K G. तो इसका जो वेट है थ्री पॉइंट सिक्स के जी है। वो कैसे आप याद करेंगे, हाँ वो कैसे याद करेंगे, देखिए ज़रा इसमें देखिए दो बार पाँच है, दो बार पाँच है, ठीक है, एक पाँच मिसिंग है, उस पाँच की जगह छः आ गया, ठीक है, तो तीन बार पाँच हो जाता, अगर छः की जगह पाँच होता तो क्या होता, तीन बार पाँच, तो लगभग थ्री और सिक्स लास्ट में इसमें दिया ही है, तो थ्री पॉइंट सिक्स के जी। ये मैं एक आपको बस एक, एक ऐसा है ना मंत्र दे रहा हूँ, एक तरीके से समझ लीजिए कि ये थोड़ा सा आपको हिट कर जाएगा, आप भूल भी जाते हैं तो थोड़ा सा आपको हिट करेगा कि हाँ रे ऐसा ऐसा कुछ था, ऐसा ऐसा मुझे बताया गया था, ठीक है। तो फाइव पॉइंट फाइव सिक्स यानी कि थ्री पॉइंट सिक्स के जी इसका इंसास का जो होता है वजन होता है। अब देखिए eight four M M R L का वजन लिखो, यानी कि ये भी एक तरीके की गन होती है, तो एट फोर यानी कि चौरासी, चौरासी एम एम की जो आर एल होती है उस गन का वजन लिखो, तो कितना वजन होता है, इसका आंसर है sixteen point one zero zero K G, ठीक है, यानी कि लगभग सोलह किलो इसका, सोलह किलो सौ ग्राम इसका वजन होता है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है, सोलह किलो। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। What is the magazine capacity of point two two mark four, यानी कि यहाँ तक आपने देखा कि वेट वाले सारे क्वेश्चन मैंने आपको सारी गन का करवा दिया है, अगर एक दो है तो वो आगे आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। What is the magazine capacity of point two two mark four, magazine capacity क्या होती है कि जितनी गोलियां उसके अंदर आ सकती है, राइफल के अंदर जितनी गोलियां आ सकती है उसको मैगजीन कैपेसिटी बोलते हैं। तो देखिए पाँच round, ten round, fifteen rounds, twenty rounds. तो अभी आपको मैंने एक चार्ट में दिखाया था कि इसके अंदर कितने टेन राउंड्स आ सकते हैं, ठीक है, दस राउंड इसके अंदर भरी जा सकती है एक बार में। वहीं अगर डीलक्स की बात करें तो ये थोड़ी सी है ना मेन से थोड़ा सा कम होती है, तो उसमें दस राउंड था किसमें, point two two mark four में, तो इसमें पाँच राउंड है, ठीक है, उसमें दस इसमें पाँच। Now question number eighteen, what is the magazine capacity of seven point six two M M S L R. Self loading rifle की कितनी मैगजीन कैपेसिटी होती है, तो ten ten rounds, five rounds, twenty rounds, twenty five rounds, तो ट्वेंटी राउंड्स इसका जो होता है मैगजीन कैपेसिटी होता है, ट्वेंटी राउंड्स। इसको कैसे याद करेंगे सर, देखिए लास्ट में टू आ रहा है, टू ज़ीरो ट्वेंटी, ठीक है, ऐसे याद करेंगे। और इसका मैगजीन कैपेसिटी का भी मैंने आपको, सॉरी एस एल आर का वेट भी बताया था, मैंने कैसे याद करना सिखाया था कि सेवन पॉइंट सिक्स है तो फाइव आएगा, क्योंकि है ना तीन कंसेक्यूटिव नंबर, सात छः पाँच छः सात, तो है ना पाँच हो जाएगा, तो फाइव पॉइंट लगभग टू वन कितना था ऐसे ही तो उसका वेट था। और इसकी मैगजीन कैपेसिटी कैसे है, ट्वेंटी राउंड्स, ठीक है, एस एल आर की magazine capacity twenty rounds. Now question number nineteen है, seven point six two M M L M G, L M G का मतलब लाइट मशीन गन, ठीक है। इसके पहले देखिए सेवन पॉइंट सिक्स टू ही एस एल आर भी थी, यहाँ पे सेवन पॉइंट सिक्स टू ही एल एम जी है, ठीक है। तो इसकी मैगजीन में कितने राउंड आते हैं, इसके मैगजीन में देखिए कितने राउंड आएंगे, थर्टी राउंड्स। ये लाइट मशीन गन है, एस एल आर से थोड़ा सा है ना हैवी गन होती है, अच्छी गन होती है, उसमें ट्वेंटी राउंड्स होते थे एस एल आर में, तो इसमें थर्टी राउंड्स हैं, ठीक है, इसमें थर्टी राउंड्स हैं।
नाउ बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ। What is the muzzle velocity of point two two mark four, ठीक है।
तो पहले तो ये समझिए कि भैया मजल वेलोसिटी होता क्या है, यानी कि जो राइफल से गोली निकलने की जो स्पीड होती है, ठीक है, मजल से जो निकलने की स्पीड होती है किसी भी राइफल की, उसको मजल वेलोसिटी कहते हैं। तो point two two mark four का जो है ना मजल वेलोसिटी कितना है, इक्कीस सौ पर सेकेंड, बाईस सौ पर सेकेंड, पच्चीस सौ पर सेकेंड, तो सत्ताईस सौ पर सेकेंड, सत्ताईस सौ पर सेकेंड आपको याद रखना है, ठीक है, सत्ताईस सौ पर सेकेंड याद रखना है कि इसकी मजल वेलोसिटी कितनी है, सत्ताईस सौ पर सेकेंड। यहाँ पे देखिए आंसर में और क्या दिया गया है, point two two mark four का सत्ताईस सौ पर सेकेंड और डीलक्स बी ए का भी सत्ताईस सौ पर सेकेंड। तो ये चीज़ें सेम है दोनों राइफल में। ये देखिए what is the muzzle velocity of point two two deluxe B A, मैंने आपको आपको बताया कि मजल वेलोसिटी जो है दोनों की सेम है, ठीक है, तो इसका आंसर भी हो जाएगा सत्ताईस सौ per second. How many grooves are in the barrel of point two two mark four. Grooves क्या होता है, ग्रूव्स मतलब कि होल। होल इसलिए बनाया जाता है कि ताकि है ना जब गोली निकले बैरल से, ठीक है, बैरल मैंने आपको बताया था कि राइफल में जो आगे काला वाला लंबा लंबा जो पार्ट होता है उसको है ना जहाँ से गोली निकलती है उसको है ना बैरल बोलते हैं। तो उसमें है ना छोटे छोटे छेद बने होते हैं, क्योंकि है ना जब गोली निकले तो जो हीट जनरेट होती है वो बाहर निकल सकेगा राइफल से, है ना, तो इसलिए ग्रुप्स बनाए जाते हैं। तो point two two mark four में कितने ग्रुप्स बनाए जाते हैं, दो, चार, छः, छः ग्रुप्स बनाए जाते हैं, ठीक है, छः ग्रुप्स बनाए जाते हैं। Point two two mark four में छः ग्रुप्स बनाए जाते हैं, सिक्स ग्रुप्स। देखिए सिक्स ग्रुप्स बनाए जाते हैं मार्क फोर में भी और डीलक्स बी ए में भी सिक्स ग्रुप्स बनाए जाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इसी से होगा कि how many grooves are in the barrel of point two two deluxe B A. तो ये चीज़ें सेम है, मजल वेलोसिटी सेम है और इसका जो ग्रुप्स है वो भी सेम है। ना what is the effective range of point two two mark four. Effective range क्या होता है कि कारगर रेंज जिसे बोलते हैं कि हाँ भैया यहाँ तक तो गोली एकदम बढ़िया से लगी जाएगी, इस रेंज में गोली एकदम आसानी से है ना, अगर आप सही एम करेंगे तो लग जाएगी, ठीक है। तो इसका कारगर रेंज कितना है देखते हैं, twenty yards, thirty yards, thirty five yards या फिर ट्वेंटी फाइव यार्ड्स। तो इसका पच्चीस यार्ड इसका सही आंसर है। तो पच्चीस यार्ड जो होती है वो रेंज होती है आ, मार्क फोर की, और point two two deluxe B A की भी पच्चीस यार्ड होती है। तो अभी मैंने आपको तीन कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ाए हैं जो लगभग दोनों राइफल में सेम है, मजल वेलोसिटी, ग्रूव्स और ये effective range. What is the effective range of point two two deluxe B A. वही चीज़ अभी मैंने आपको बताया कि पच्चीस यार्ड ही होगा और दोनों की चीज़ें सेम है, पॉइंट टू टू डीलक्स की भी और
मार्क फोर की भी। ये चीज़ें मैं आपको बार बार इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आपको पढ़ते पढ़ते याद हो जाए। ये एक टेक्निक होती है, जब मैं बार बार बोल रहा हूँ कि हाँ ये उसका भी सेम था, इसका भी सेम था, तो एक चीज़ें आपको हिट करेगी और याद हो जाएगी। What is the effective range of seven point six two M M S L R? अब इफेक्टिव रेंज पढ़ना है किसका, एस एल आर का, यानी सेल्फ लोडिंग राइफल का seven point six two M M S L R का इफेक्टिव रेंज, यानी इसका कारगर रेंज कितना होता है। आइए देखते हैं। Hundred metre, two seventy five metre, one fifty metre, one seventy five metre, वैसे तो आंसर दिया है टू सेवेंटी फाइव मीटर, दो सौ पचहत्तर मीटर इसकी क्या है एस एल आर की इफेक्टिव रेंज है। कैसे याद करेंगे, देखिए देखिए जरा, seven point six two M M. अब देखिए सबसे लास्ट में कौन सा डिजिट है, टू, और इसके पहले में क्या है, फाइव, सेवन, ठीक है, तो टू सेवन, तो टू सेवन हो गया, तो देखिए two seven five, two seven five, तो टू सेवेंटी फाइव इसका जो हो गया एस एल आर का इफेक्टिव रेंज हो गया। Now what is the effective range of five point five six M M INSAS? अच्छा, ये जो दिया रहता है five point five six, seven point six two, point two two, ये सब होता क्या है? ये जो नंबर होते हैं वो जो आपकी उस, उस राइफल की एमुनेशन होती है उसका साइज होता है, यानी उसकी गोलियों का साइज होता है, उसके है ना कैलिबर का साइज होता है, ठीक है। कैलिबर यानी जहाँ से गोली निकलती है बैरल में से, ठीक है, उसको कैलिबर बोलते हैं। Effective range of five point five six M M INSAS का क्या इफेक्टिव रेंज है? Hundred metre, two hundred metre, three hundred metre, four hundred metre, यानी अभी तक आपने सबसे ज़्यादा देखा तो किसका देखा है, फोर हंड्रेड मीटर देखा, ठीक है। वो कित-, किसका है, वो इंसास का है, ठीक है। तो इंसास का याद रखना पड़ेगा आपको, सबसे ज़्यादा है फोर हंड्रेड मीटर अभी तक, ठीक है। ना question number twenty eight, seven point six two M M S L, L M G का कारगर रेंज लिखो, यानी कि effective range of L M G gun. C answer कितना, on bipod five hundred yards, on tripod thousand yards, यानी कि अगर आप इसको बाईपॉड पे लगा कर है ना चलाएंगे तो फाइव, फाइव हंड्रेड यार्ड इसका होगा इफेक्टिव रेंज, और ट्राईपॉड पे लगा के चलाएंगे तो हंड्रेड हो जाएगा इसका थाउजेंड यार्ड्स। यानी अभी तक सबसे ज़्यादा जो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव रेंज आपने देखा वो एल एम जी का देखा, लाइट मशीन गन। वैसे भी लाइट बहुत तेज़ी से ट्रेवल करती है, और तो इस तरह से आप याद कर सकते हैं कि सबसे ज़्यादा जो कारगर रेंज है सबसे ज़्यादा किसकी है, वो है आपकी एल एम जी की, five yards on bipod and thousand yard on tripod. ना नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the maximum range of point two two mark four. ये मैक्सिमम रेंज है, वो थी इफेक्टिव रेंज। इफेक्टिव रेंज मतलब कारगर, ये मैक्सिमम कि हाँ ज़्यादा से ज़्यादा इतना हो सकता है, ठीक है, इतनी ज़्यादा, इतनी दूर तक इसकी गोली ज़्यादा से ज़्यादा कारगर या फिर, अ, इम्पैक्टफुल हो सकती है। क्या है point two two mark four का इफेक्टिव, अ, मैक्सिमम रेंज? सत्रह सौ यार्ड थर्टी थ्री एंगल, ठीक है, सत्रह सौ yard at thirty three angle. मैंने आपको बताया भी था चार्ट में कि सत्रह सौ यार्ड्स तैंतीस एंगल, सेम यही होता है आपका, अ, मार्क फोर
उसके पॉइंट टू टू डीलेक्स के लिए भी, ठीक है। यहाँ पे दिया भी हो शायद, ये देखिए डीलेक्स के लिए भी इतना ही होता है, लिखा नहीं गया यहाँ पे, 1700 yards at 33 angle. Now next question देखते हैं, question number 30, what is the calibre size of point two two mark four. अब कैलिबर साइज वही होगा जो यहाँ राइफल के पहले उसका नंबर लिखा है, जैसे कि पॉइंट टू टू लिखा है, फिर मार्क फोर लिखा है, गन का नाम लिखा है, तो जो पॉइंट टू टू है वही उस राइफल का गन साइज है, फिर चाहे वो कोई सी भी गन हो। ये ट्रिक, ट्रिक याद रखिएगा, ठीक है। और ये ट्रिक क्या है, ये तो इसीलिए तो इसका नाम ऐसा रख, रखा गया है, ठीक है। तो पॉइंट टू टू क्या है, ये उसके है ना कैलिबर का साइज है, उसके एमुनेशन का साइज है। तो calibre size of point two two mark four का क्या होगा, पॉइंट टू टू होगा। ये देखिए सही आंसर है ना, ओके। ना question number 31, what is the calibre size of point two two deluxe B. ये सब क्वेश्चन आपको नंबर दिला के जाते हैं बस, और कुछ नहीं। इसमें भी पॉइंट टू टू होगा, ठीक है, उसका कैलिबर का साइज होगा, ठीक है। What is the calibre size of seven point six two M M S L R, बताइए इसका कैलिबर साइज कितना होगा एस एल आर का। अरे भाई seven point six two M M और क्या, ठीक है, seven point six two M M. What is the calibre size of five point five six M M INSAS, बताइए भैया, ये तो आप ही बता देंगे, मैं नहीं बताऊंगा। 5.56, हाँ, चौरासी R L, eight four R L का कुट्टर, यानी कि कैलिबर साइज, जो हिंदी में इसको कुट्टर या फिर कुट्टर बोलते हैं, कितना होता है आप बताइए। Calibre size of R L, भैया आप ही बता देंगे, मैं क्या बताऊं। What is the ammunition size of point two two mark four, यानी कि गोली का इसकी साइज कितना होता है point two two mark four का। अब ये बताइए, जितना बड़ा उसका कैलिबर होगा, जितना बड़ा उसमें होल होगा गोली के निकलने का, अरे भाई वही ना साइज रहेगा गोली का, है ना, बताइए। तो वही होगा भाई कि इसकी गोली कितनी साइज की है, point two two mark four की गोली की साइज क्या है, वही पॉइंट टू टू। भाई एक सेंस वाली बात है बस, क्वेश्चन घुमा फिरा के ऐसे दे रहे हैं आपको, लेकिन सेंस यहाँ, लेकिन वहाँ क्वेश्चन जब आते हैं ना तो फिर लगता है कि यार क्या पूछ लिया। What is the ammunition size of point two two deluxe B A, बताइए। इसका भी आंसर वही होगा पॉइंट टू टू, ठीक है। What is the normal rate of fire point two two mark four, normal rate यानी कि हाँ ये नॉर्मली इतना गति से है ना गोली इसकी जाती है। तो मैंने आपको बताया था नॉर्मल रेट कितना है, पाँच राउंड, पाँच round normal rate mark four का। और डीलक्स बी ए का नॉर्मल रेट कितना है, ठीक है, इसका भी पाँच round. What is the normal rate of firing, uh, fire of seven point six two M M S L R, इसका नॉर्मल रेट कितना है बताइए, पाँच राउंड। तो एस एल आर का पॉइंट टू टू की दोनों राइफल, डीलक्स का भी और मार्क फोर का भी नॉर्मल रेट कितना है, फाइव फाइव राउंड्स हैं। What is the normal rate of fire five point five six M M INSAS, इसका कितना है, दस राउंड, तीस राउंड, पचास राउंड, सिक्सटी राउंड, साठ राउंड। तो इसका कितना है, साठ राउंड्स। कैसे याद करेंगे, फाइव पॉइंट फाइव सिक्स आ रहा है लास्ट में, तो सिक्स जीरो सिक्सटी से आप इसका याद करेंगे कि नॉर्मल रेट कितना है, सिक्सटी राउंड्स हैं।
Now what is the rapid rate of fire point two two mark four? Rapid rate, ठीक है, वो नॉर्मल था, ये है रैपिड। तो देखिए कितना है, पाँच से दस राउंड, दस से पंद्रह राउंड, दस से पंद्रह राउंड इसका सही आंसर है, ठीक है। इसका रैपिड रेट कितना है, दस से पंद्रह राउंड। ये चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेगी थोड़ी बहुत, ज़्यादा तो है नहीं, मैंने आपको इसमें कुछ याद करने लायक छोड़ा नहीं है वैसे तो, ठीक है। तो दस से पंद्रह राउंड है मार्क फोर का, और यही सेम होगा point two two deluxe B A का भी, ठीक है, दस से पंद्रह round. Seven point six two M M L S G, sorry L M G का रेट ऑफ फायर लिखो, रेट ऑफ फायर यानी कि normal rate of fire L M G का कितना है, ये देखिए नॉर्मल रेट है जिसका ट्वेंटी एट राउंड्स, ठीक है, और रैपिड में इसका कितना है वन हंड्रेड ट्वेल्व राउंड्स, और साइक्लिक में इसका साढ़े चार सौ से पाँच सौ राउंड पर मिनट है। ये सारे ही राउंड मैंने आपको जितने भी पढ़ाए हैं सब पर मिनट ही हैं, ध्यान दीजिएगा पर मिनट है, ठीक है। तो ट्वेंटी एट राउंड्स नॉर्मल है, एक सौ बारह राउंड इसका रैपिड है, और चार साढ़े चार सौ से पाँच सौ राउंड इसका साइक्लिक, यानी लगातार एक के बाद एक के बाद एक के बाद जब आप गोलियां मारते हैं तो साढ़े चार सौ से पाँच सौ राउंड इसका हो गया। तो अभी तक आपने सबसे ज़्यादा जो देखा वो एल एम जी का है, वो इसी तरह आप याद करेंगे रखेंगे कि भाई लाइट का जो स्पीड होता है वो सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। तो twenty eight normal, one hundred twelve इसका जो है रैपिड, और साढ़े चार सौ से पाँच सौ इसका साइक्लिक। ना क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर देखते हैं, seven point six two M M machine gun, ठीक है, मशीन गन का रेट ऑफ फायर लिखो। रेट ऑफ फायर यानी normal rate of fire seven point six two M M का रेट, रेट ऑफ फायर कितना है, देखिए नॉर्मल का हंड्रेड है, रैपिड का टू हंड्रेड है, और साइक्लिक का सिक्स हंड्रेड से थाउजेंड राउंड्स पर मिनट। अब देखिए सबसे ज़्यादा इसका हो गया, सबसे ज़्यादा इसका हो गया, तो इसका सबसे ज़्यादा हो गया, ठीक है। इसका जो नॉर्मल है वो सब सबसे ज़्यादा हो गया, रैपिड सबसे ज़्यादा हो गया, साइक्लिक सबसे ज़्यादा हो गया। इसको याद कैसे रखेंगे, देखिए वो अभी जो मैंने आपको पढ़ाया अभी वो थी लाइट मशीन गन, ये है मशीन गन। अभी तक लाइट मशीन गन का सबसे ज़्यादा था और अब मशीन गन का सबसे ज़्यादा है। अब देखिए ठीक उसी प्रकार है, जैसे प्रेसिडेंट है उसके पास पावर ज़्यादा होती है और वाइस प्रेसिडेंट उसके पास पावर कम थोड़ी होती है, ठीक है। तो प्रेसिडेंट के पास पावर ज़्यादा है और वाइस प्रेसिडेंट के पास कम है, तो ठीक इसी प्रकार ये तो लाइट मशीन गन है, इसके पास थोड़ी कम पावर है, और ये तो मशीन गन है, इसके पास पावर ज़्यादा है, तो इसके जो राउंड्स हैं वो भी ज़्यादा रेट के हैं, नॉर्मल हो चाहे फिर रैपिड हो चाहे साइक्लिक हो, तो सौ दो सौ उसके बाद छः सौ से लेकर के हज़ार, ठीक है। तो ये हो गया मशीन गन का रेट ऑफ फायर। ना क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव पे आते हैं, एस एल आर का स्टैंड्स क्या है, यानी कि एस एल आर का फुल फॉर्म क्या है, तो मैंने आपको बताया था सेल्फ लोडिंग राइफल, ठीक है, सेल्फ लोडिंग राइफल। उसके बाद आता है eight four M M R L से कितने प्रकार के एमुनेशन फायर कर सकते हैं, ठीक है। तो अलग क्वेश्चन है, थोड़ा डिफरेंट क्वेश्चन है। तो छः प्रकार का, ठीक है, छः प्रकार का जो है हम लोग यहाँ पर एमुनेशन फायर कर सकते हैं।
Eighty one M M M O R से कितने प्रकार का एमुनेशन फायर कर सकते हैं? वो 84 था, ये 81 एम ओ आर है, ठीक है। वो आर एल था 84 एम एम आर एल और ये है 81 M M M O R से कितने प्रकार का? तीन प्रकार का। उसमें छः प्रकार का, इसमें तीन प्रकार का। अब देखिए, ये देखिए, ये चौरासी था तो इसमें छः था। अब जब इक्यासी हो गया, तीन कम हो गया, तो जो तीन छः छः प्रकार का नीचे हो रहा था वो भी अब तीन प्रकार का हो गया, ठीक है। इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं। Now question number forty eight है, हैंड ग्रेनेड नंबर थर्टी सिक्स का किलिंग एरिया कितना है? तो ये आपके अब ग्रेनेड्स आ गए हैं, बम वगैरह पे क्वेश्चन आ गए हैं। तो हैंड ग्रेनेड का जो किलिंग एरिया होता है हैंड ग्रेनेड थर्टी सिक्स का, वो कितना होता है? तो वो देखिए एट मीटर रेडियस का, यानी कि एट मीटर का जो इसका होता है किलिंग एरिया होता है। Five point five six M M INSAS rifle की मैगजीन किससे बनी होती है? ठीक है, जो इंसास की राइफल होती है उसकी मैगजीन किससे बनी होती है? लोहे की, प्लास्टिक की, फाइबर की, तो लोहे की बनी होती है, ठीक है। इंसास की जो मैगजीन राइफल मैगजीन होती है वो लोहे की बनी होती है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइफल साफ करने के लिए क्या-क्या चाहिए? तो देख लीजिए यहाँ पर दिया गया है cleaning rod, bore brush, cleaning jacks, cleaning swab, mops, double ended utility brush, cleaning patches, lustre cloth, silicone impregnated gun and reel cloth, cotton swabs, bore snake, cleaning chemicals including bore cleaners, action cleaners and lubricants, disposal drip pan to catch bio products and residue of the cleaning process. एक बार ये आप बस सबको पढ़ना है और हिट करेगा आपको जब भी आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपको एक बार पढ़ना पड़ेगा। Now question number 51, rifle के कितने भागों पर नंबर लिखा रहता है? यानी राइफल जो नंबर होता है वो कितने पार्ट्स पे लिखा रहता है? सेवन पार्ट्स पे। राइफल में सात जगहों पे राइफल का नंबर लिखा रहता है। कितने पोजीशन से फायर कर सकते हैं? तो चार पोजीशन से फायर कर सकते हैं। एसएलआर राइफल की लेंथ कितनी आ, कितने एम एम होती है? कितनी होती है? 45 इसकी जो होती है लेंथ होती है एसएलआर की, ठीक है। एसएलआर की जो 45 एम एम होती है length. C Q B stands for closed quarter battle, ठीक है, closed quarter battle. C Q C Q B का फुल फॉर्म होता है closed quarter battle. Now question number 55 है, एस एम सी का फुल फॉर्म क्या होता है? Sten machine carbine, Sten machine carbine, Sten machine carbine. Rifle grenade फटने का समय, तो राइफल का जो ग्रेनाइट होता है उसके फटने का समय सात सात सेकेंड।
5.56 mm INSAS की मैगजीन किससे बनी होती है? आयरन से, प्लास्टिक से, ऑल या फिर फाइबर? तो फाइबर की बनी होती है। एसएलआर की बताया था आपको मैंने, किससे बनी होती है? लोहे से बनी होती है। इसकी जो होती है फाइबर की बनी होती है। इंसास की जो 5.56 की जो क्या होती है, मैगजीन होती है, वो फाइबर की बनी होती है। ना क्वेश्चन नंबर 58 है, एलएमजी की लेंथ कितनी एम एम होती है? एलएमजी की अभी आपको किसकी बताई थी मैंने, आ, किसकी लेंथ बताई थी मैंने? बताई थी आपको एसएलआर की लेंथ, ठीक है, वो 45 थी। इसकी लेंथ ज़रा देखिए कितनी है। एसएलआर के बाद एलएमजी की जो लेंथ है वो है एक हज़ार एक सौ तीस, एक हज़ार एक सौ तीस यानी ग्यारह सौ तीस, ठीक है, एलएमजी की लेंथ। अभी तक सबसे ज़्यादा लेंथ इसी की है, एलएमजी की। नाउ क्वेश्चन नंबर 58 के बाद ख़त्म, यानी कि तो हमने आज 58 क्वेश्चंस किए वेपन ट्रेनिंग के, ठीक है। काफ़ी सारी बाधाएं आई इस बीच में इस वीडियो को इस रिकॉर्ड करते हुए, लेकिन फाइनली हमने ये रिकॉर्ड कर लिया है और फाइनली आपने 58 क्वेश्चंस करे और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपने किए। तो आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी और मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस हमने कर लिए हैं और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस कर लिए हैं। हालांकि जो हमने ड्रिल पढ़ा था वो ड्रिल आपके पेपर में नहीं आने वाला है, लेकिन आपके प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो सेक्शन, तो आप उसको पढ़ के जाएंगे, इग्नोर नहीं करेंगे, क्योंकि वो प्रैक्टिकल के लिए, प्रैक्टिकल आपका लगभग होगा 80 नंबरों का, उसमें ड्रिल का तो शायद उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट वो हेल्पफुल रहेगा आपके लिए, तो उसको आप पढ़ के ज़रूर जाएंगे। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट ऐसे ही इंटरेस्टिंग और एक कॉन्सेप्टफुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।